यह है OPPO Reno6 और इस फुरकंद दराम इसका बुल कैमेरा टेस्ट कहने वाले है रिसेंट अपडेट सबकुछ यह पर करके रखा है 64MP मेन, 8MP अल्टरोइड और 2MP का मैक्रो कैमेरा दिया है और फ्रांट में मिलता है तटके 2MP के सेल्फी कैमेरा तो फुटियो को देखते रहे है और यह पर होने वाला है और यह पर हम आज रोट के साइट पर शूट कर रहे है स्लाइटल अपको नॉइस बगाड़ा सुनने को मिल जाएगा थोड़ सा एड़जस्ट कर लेना तो अभी यह जो फ्रांट कैमेर का इंटरफिस आपको देखने को मिल रहा है यह OPPO Reno6 के फ्रांट कैमेरा इंटरफिस है आप देख सकते हैं क्या कुछ option बगड़ा हमें देखने को मिल रहा है देखने में बहुत ही बड़िया लग रहा है और HDR के लिए यह परफेक्ट एडिया होगा तो इस situation पर क्लिक कर लेते अब यह पर HDR को on कर देते देखते हैं क्या कुछ हमें difference देखने को मिलता है तो दोने के अंदर difference आप देख सकते हैं HDR on and off के अंदर क्या हमें difference देखने को मिल रहा है नेक्स्ट यह पर मिल जाता है filter तो filters पर क्लिक करके मैप को दिखे तो क्या कुछ हमें filters यह पर देखने को मिल रहा है एक एक करके मैप को apply करके दिखर हो यह पर आप देख सकते changes बगड़ा हमें कैसा देखने को मिल रहा है बिल्कुल यह oversaturated filter इसके अंदर नहीं दिया है बहुत ही अच्छा कासा effect यह पर आप आड़ा है बहुत ही professional यह पर देखने में यह लग रहा है उसके बाद यह पर दिया है timer icon जिसके अंदर normally सभी handset के अंदर होता है यह पर 3 second का timer यह पर लगा सकते है तो एक timer लाके click कर लेते है तो 32MP के जो selfie camera यह पर दिया है उससे कैसा picture quality यह पर create होड़ा है और detailing बारा कैसा है तो यह पर आप देख सकते next यह जो दो dot button यह पर दिया है इसके अंदर ratio दिया है यह by default size 4x3 next यह है 1x1 एक छोड़ा सा size का picture यह पर आप click कर सकते उसके बाद यह पर आ जाता है full screen यह पर पूरा screen यह पर cover हो जाता है आप देख सकते कैसा हमें देखने को मिल रहा है बहुत ही ज़्यादा area अगर आपको capture करना है तो यह full screen का इस्तमाल आप कर सकते आप सबसे लास्ट यह 16x9, 1920x1080 का जो size है वो इसको आप कह सकते and sunlight आप देख सकते, full sunlight है यह पर और dot के अंदर जाके यह पर settings का icon हमें देखने को मिलता है settings आप देख सकते, क्या कुछ इसके अंदर हमें देखने को मिल रहा है location को on-off कर सकते advanced settings के अंदर flip selfie lens stand detection, quick share and edit portrait distortion correction, focus lock video encoding, यह सब कुछ काम आप settings के अंदर जाके कर सकते अभी main चीस के उपर आता है OPPO का main feature है, beautification कैसे काम करते है face के जो AI detection है, वो किस तरीके से detect करते है कितना ज्यादा development and modify यह आपर कर पता है यह आपर AI beautification का button दिया है इसके उपर आप click करके आप एक-एक settings आप दिख सकते है smoothness को 86% कर देते primar face 90%, bigger eye 78, smaller noise 75, chin 34, smaller face 75, touch up 80% 3D 85% अभी सब कुछ यह पर हमने apply कर दिया है उसके बात क्या कुछ changes हमें देखने को मिल रहा है यह आपर आप देख सकते AI beautification के अंदर जो कुछ भी development यह पर होना था सब कुछ यह पर कर दिया retouch पकड़ा, सब कुछ यह पर हमने apply कर दिया आप quality दिख सकते कैसा हमें देखने को मिल रहा है live view के अंदर आप कुछ photo map को click करके इसका quality दिखा दिता हूँ तो अभी यह जो changes हमें देखने को मिल रहा है AI beautification हमने on करके रखा है और इसको off करके कितना ज़्यादा changes ही आप आता है तो मैं आपको यह पर दिखाए दू अभी यह पर पूरी तरीकी से यह on है अभी इसको natural कर देते 3, 2, 1 अब देख सकते हैं कितना ज़्यादा changes हमें देखने को मिल रहा है वैसे ही तो यह already AI beautification के साथ आता है जिसके वैसे already जो picture आपको देखने को मिल रहा है वही बहुत ही अच्छी तरीका लग रहा है but AI beautification on करके उसको और भी जदा है smooth और बहुत ही बढ़िया आप कर सकते अभी natural पर क्लिक कर लेते तो दोने के अंदा changes आप देख सकते हैं AI beautification on and off के अंदर हमें कैसा changes देखने को मिल रहा है अभी यह है इसका portrait mode portrait mode front camera के अंदर on कर देते तो कुछ ऐसा में blur देखने को मिल जाता है अभी यह 60% पर बहुत ही दा natural लगता है अभी इसको 50% के आसपास एक क्लिक कर लेते अभी इसको लास्ट यह पर 100% कर देते अभी इसके अंदर आप देख सकते हैं blur का intensity कितना चादा आता है तो इनों के अंदर difference अब देख सकते हैं blur 10% 50% and 100% के अंदर कैसा हमें difference देखने को मिल रहा है इसके अंदर बहुत सरे filters and mode दिया है इसके उपर अगर आप क्लिक करते हैं तो एक एक करके सारे filters में आपके अपलाई करके आपको दिखा तो यह background black and white हो जाता है subject को यह colorful रखता है next ही आता है फ्लार mode तो आप देख सकते हैं कैसा हमें देखने को मिल रहा है slightly फ्लार create करता है जो देखने में बहुत ही जदा beautiful लगता है बाकी यह है original और सारे filters में आपको यह पर click करके दिखाए तरू की कैसा हमें देखने को मिल रहा है सब ही filters portrait mode के अंदर थोड़ा सा अलग है यह पर आप देख सकते हैं क्या कुछ हमें changes यह पर देखने को मिल रहा है तो final 32 MP के camera से कैसा हमें quality देखने को मिल रहा है और यह पर हम आज road के side पर shoot कर रहे है slightly आपको noise बगार सुनने को मिल जाएगा थोड़ा सा adjust कर लेना और overall quality यह पर आप judge कर सकते हैं कैसा हमें देखने को मिल रहा है और जो कुछ भी audio आपको सुनने को मिल रहा है वो इसी phone के mic से capture हो रहा है कोई external mic बाड़ा मैं use नहीं कर रहा हूँ तो अब देख सकते हैं कैसा audio यह capture करता है अब देख सकते हैं कितने सारे settings दिया है time lapse, extra, HD, macro, slow motion, expert, text scanner, slow loop, template, dual video mode, movie, panode, sticker बहुत सारे advanced mode यह पर दिया है अभी back camera का scene यह पर देख सकते हैं इंटरफेस हमें कैसा देखने को मिल रहा है यह पर भी fast HDR AI filter बाड़ा में देखने को मिल रहा है और अभी यह normal पर मैं shoot कर रहा हूँ और इसको मैं ultrawide करके दिखता हूँ कि कितना ज्यादा wide area यह पर capture होता है अब दिख सकते हैं ultrawide और बिल्किली यह पर detailing मेंस नहीं होड़ा है बहुत ही अच्छा कासा detail यह पर capture कर रहा है 8MP के ultrawide camera इसके अंदर दिया है AI detection on करके दिखाता हूँ यह जो green color हमें देखने को मिल रहा है इसके अंदर कितना scene optimize होता है saturation and vibrance कितना जदा increase यह पर होता है तो यह पर हमने यह AI mode on कर दिया आप देख सकते हैं green color जो यह पर देखने को मिल रहा है यह बहुत ही दा saturated देखने को मिल रहा है saturation slightly में जदा देखने को मिलता है अभी back camera के अंदर कितने सारे filters यह पर दिया है ओ यह पर चिक कर लेते तो filters के अंदर यह original, fresh, clear एक हे करके सारे effects में पर apply करके दिखाता हूँ अब देख सकते हैं अलग-अलग synth बहुती बढ़िया effect यह पर create कर सकते है जिसके मद्दम से बहुती बढ़िया creative photography आप अपने तरब से कर सकते है यह vintage बहुती यह पुराना सा effect यह पर मिलता है next यह city slightly light up कर देता है and saturation बगारा slightly ज़्यादा हमें देखने को मिलता है तो फुरहल सारे filters यह पर एक हे करके आप try करके देख सकते है बहुती बढ़िया काम का चीज यह पर दिया है यह पर और एक mode try करके देख लेते है extra HD जो mode दिया और 64 MP दोनों के अंदर क्या हमें difference देखने को मिलता है वो यह पर देख लेते है तो यह fast यह पर extra HD mode पर click करते है अभी extra HD mode off करके यह दो dots पर click करके 64 MP on करके click करते है अभी यह 64 MP का photo इसको अगर मैं zoom करके दिखा हूँ तो देख सकते है कितना ज़्यादा zoom यह पर हो पता है और clarity के अंदर slightly means हमें देखने को मिल रहा है बट 64 MP के अंदर अच्छा कासा clarity overall हमें देखने को मिल रहा है तो आसपास का green पत्ते भी यह पर आप देख सकते है 64 MP के अंदर हमें कैसा देखने को मिल रहा है और कितना ज़्यादा zoom यह पर आप कर सकते है तो यह हो गया 64 MP अगला यह जो photo है यह extra HD mode पर capture किया है और इसको मैं आपको zoom करके दिखाता हूँ कितना ज़्यादा zoom यह पर होता है आप देख सकते है उतना बड़िया तरीका तो नहीं मल रहा है इससे अच्छे तो 64 MP का ही है बट यह extra HD mode किसके लिए दिया है पता नहीं चल रहा है मतला एक extra feature बट उतना ज़्यादा काम का मुझे नहीं लग रहा है इसको फूल तरीके से zoom करू तो 64 MP जैसा ही आता है और slightly 64 MP और ज़्यादा बेटा रहे तो दोने के अंदर difference अब समझ सकते है extra HD और 64 MP के अंदर ज़्यादा difference नहीं है बट slightly 64 MP ज़्यादा बेटा रहे अगला ये जो मोडे सबसे ज़्यादा डिमेंडिंग होता है expert mode या pro mode आप इसको बोल सकते है जापे ISO बगड़ा यापे सबकुछ manually यासे आप control कर सकते है तो थोड़ा सा यापे customization करके एक photo click करके map को दिखाता हूँ कैसा हमे quality देखने को मिलता है warm tone slightly यापे ज़्यादा कर देते autofocus भी रखते या brightness को और ज़्यादा low तो ज़्यादा कुछ option ये पे नहीं दिया ये eye button पे click करके अप selectly इसके बाड़े में ज़्यादा जान सकते है shutter speed ISO के बाड़े में इसके अंदर जो actual mode और raw mode बगार इसके अंदर हमें देखने को नहीं मिलता normal shutter speed ISO white balance आप control कर सकते Kelvin के अंदर control कर सकते ये बड़ी बात है मतलब basic feature दिया है उतना ज्यादा advanced feature raw mode लॉग बगार इसके अंदर कुछ भी नहीं दिया है ये पे click करके sample map को दिखाएती हूँ और एक चीज ये पे देना चाहिए था ये पे 1x पे चल रहा है भर इसको आ अल्ट्रा वाइट कर नेका कोई option हमें इसके अंदर देखने को नहीं मिल सकते हैं next यह पर stabilization by default यह पर on रहता है तो इसको आप on off कर सकते, basic जो कुछ भी feature इसके अंदाद दिया है, वो सब कुछ मैं आपको explain कर देता हूँ, यह है grid line, तो अच्छा कासा cinematography यह से आप कर सकते, और यह सारे जो option आपको view हो रहा है, इसको आप ऐसे ही height and on off कर सकते, और flash को भी यह से आप on off कर सकते, बाकी normal जो कुछ भी है यह पर ISO बगड़ आप control कर सकते, white balance आप control कर सकते, तो अपने ही सब से आप best scene create कर सकते, यह movie mode का इस्तेवाल करके, कोई short film बगड़ा या अपने ही सब से कोई settings करके customize video आप बनाना चाहते, तो एई से यह possible है, अब इसके अंदा 10x zoom करके मैं आपको दिखाता हूँ, कितना ज्यादा यह पर zoom होता है, तो अभी यह 1x पर, अभी instantly मैं इसको अल्टरोइट पर shift करके दिखाता हूँ, तो अभी यह आल्टरोइट पर चल रहा है, तो अब देख सकते कितना हमें changes देखने को मिल रहा है, इसको 10x करते, 6.1x, अचली यह पर 10x नहीं, 20x zoom दिया है, तो 20x zoom यह पर टेस्ट करते, 16.5x, अचली यह 10x, नॉर्मल फोन के अंदर जो 10x zoom दिया जाता है, तो 10x करने के बाद कुछ ऐसा ही हमें देखने को मिलता है, अभी इसके अंदर 20x zoom दिया है, तो फुल 20x करने के बाद कुछ ऐसा है, अभी आप देख सकते, कितना ज़ादा यह पर zoom हो गया, और और ये है 1X, तो तिनों के अंदर difference अब देख सकते 20X, 10X and 1X के अंदर हमें कैसा difference देखने को मिलता है, और ultrawide भी मैप को दिखे तू, ये है इसका ultrawide, अभी इसके अंदर focus टेस्ट करके मैप को दिखाता हूँ, कितना जल्दी सी ये fast focus ले पाता है, इसका autofocus system कैसा है, 321, ब पास, दूर, पास, दूर, पास, दूर, आटो focus system इसका भाई बहुती बढ़िया है, बहुती ज़्यदा fast autofocus ये ले लेता है, normally जैसे मैं 321 करके उपर ले आया था, बहुती ज़्यदा अच्छी तरीक से fast focus ये ले रहा है, और दूर पास ले जाने पर भी बहुती अच्छी आप आते, तो ये अपर देख सकते, light अच्छा खासा ये अपर shift होड़ा है, शीप्ट होने के टाइम पर slightly ये पर समझ में आ रहा है, कि light ये अपर shift होड़ा है, तो अब देख सकते कैसा हमें changes देखने को मिल रहा है, तो वीडियो करने के टाइम या normal photo capture करने के टाइम, कितन प्रोफेशनल इसका tone है, ये इसे ही समझ में आता है, कि exposure shift इसका कैसा है, कितना ज़्यदा smooth transition ये अपर होड़ा है, तो अब देख सकते हैं, exposure ये अपर shift होड़ा slightly समझ में आ रहा है, उतना बड़ी तरीकी से smooth transition ये नहीं कर पाया, अभी इसका macro mode मैं प्रोटेस्ट करके आप देख सकते हैं, अब देख सकते हैं, अगर मैं पास जाने की कोशिश करता हूँ, तो इतना ही ज़्यदा पास ही आप होड़ा हो जाता है, और इससे ही आप क्लिक कर लेते हैं, तो नर्मल photo mode से अगर आप macro लेने की कोशिश करते हैं, तो देख सकते हैं, इतना ही distance ये अंदर देखने को नहीं मिल रहा है, बाकि किसी भी subject का पास जाने की बात करूँ, तो आप देख सकते हैं, ये नर्मल photo mode से हमने खीचा है, और इसको अगर मैं आपको जूम करके दिखा हूँ, तो आप देख सकते हैं, ये सब कुछ हमने normal photo mode से capture किया है, तो आप देख सकते ह जादा close आप नहीं जा सकते हैं, जो normal macro mode के अंदर जा सकते हैं, तो अभी macro mode का sample map को दिखा हैं, ये macro mode से किचा हूँ, आप देख सकते हैं, अलड़ी ये कितना ज़दा पास है subject के, quality उतना बढ़िया नहीं, ये 2MP के macro camera इसके अंदर दिया है, जिससे उतना बढ़िया detailing and clarity हमन पे देखने को नहीं मिलता, तो और कुछ sample ये पे आप देख सकते हैं, ये सब कुछ macro mode से capture किया हूँ है, और इसके अंदर detailing slightly हमें देखने को मिल रहा है, बढ़ 2MP से इससे जदा आप expect नहीं कर सकते हैं, अभी front camera से आप video record करते हैं, तो देख सकते हैं, quality हमें कैसा देखने क को मिल रहा है, full HD तो record हो रहा है, full HD and 720p दोनों option ये पे दिया है, 60p या 30p पे record हो रहा है, ये कुछ भी आप बताया नहीं गया है, तो by default full HD 30p पे record होता है, बाकी का 60p पे भी record होता है, तो मैं आपको बता दूँगा, और ये sun के opposite side पे हूँ, देख सकते HDR हमें कैसा देखने क मिल रहा है, जैसे landscape पे आप vlogging बाड़ा करने चाहते हैं, तो full screen पे आप देख सकते हैं, कैसा हमें overall quality देखने को मिल रहा है, और ये sun के opposite side में अगर आप work करते हैं, तो stabilization कभी आपको अंदजा हो जाएगा, तो मैं ये work कर रहा हूँ, कोई gimbal बाड़ा use नहीं कर रहा हूँ, तो को सुनने को मिलेगा, मैं इसी phone के mic से record करूँगा, तो आप सुन सकते हैं, कैसा हमें audio quality सुनने को मिलेगा, instantly vlogging के लिए phone on करके अगर आप कोई video बगड़ा बनाते हो, इसके जो internal mic ये पे दिया है, उससे कैसा हमें audio quality सुनने को मिलेगा, वो ये पे आप सुन सकते हैं, और अभ कर सकते हैं, और ये जो चीज़ें बहुत ही जदा highlight किया जा रहा है, इस phone के अंदर, आप देख सकते हैं, आसपास का area ये पे हो गया, completely blur, और कितना जदा AI detection काम कर रहा है, बहुत ही अच्छा का से ये पे काम कर रहा है, slightly अगर issue होता है, तो आप ये पे देख लेना, मैं ये किसी ये पे कर रहा है, age detection कैसा हमें देखने को मिल रहा है, yes, front camera के अंदर, ऐसे DSLR जैसा effect आप पा सकते, बट एक ही problem है, ये 720p पे रिकॉर्ड हो रहा है, Full HD पे ये रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, Full HD पे ऐसा mode support नहीं करता, इतने दिन अपडेट के अंदर देदेना चाहे था, बट बिलुकल इसके अंदर नहीं दिया है, Full HD पे आप ये portrait mode का वीडियो यूज नहीं कर सकते, अब वीडियो की बाद करूँ तो back camera का वीडियो ये पे आप देख सकते, कैसा हमें देखने को मिल रहा है, और walk करते, अगर stabilization हमें कैसा देखने को मिल रहा है, slightly ये vibrate हो रहा है बाद की overall frame आप देख सकते, Full HD 60fps पे हम ये shoot कर रहा है, और overall quality हमें कैसा देखने को मिल रहा है, ये आप देख सकते, आसपास का idea बहुत भी बढ़िया है, Full HD 60fps पे कैसा quality हमें देखने को मिल रहा है, वीडियो के अंदर किसी भी subject को थोड़ा सा पास में लेके जाके map को दिख रहता है, 4K 30fps का ये footage आप देख सकते हैं, overall quality कैसा है, 4K पे अगड़ा video record करने चाते हैं, तो कुछ ऐसा ही हमें quality देखने को मिलने वाला है, और इस पत्ते के उपर बहुत ही अच्छा गासा light पड़ रहा है, तो 4K का quality इससे आपको अंदर जा आ जाएगा कि कैसा quality ये record कर र नहीं मिलेगा, 4K 30fps पे, so finally ये है 4K 30fps का footage, कैसा हमें quality overall देखने को मिल रहा है, तो ये पर आप देख सकते हैं, तो ये के अंदर ये altroid भी support करता है, altroid के अंदर अगड़ा video करते है, quality ये आप देख सकते है, slightly loss होता है, but overall quality बहुत ही बढ़िया है, full HD 30fps पे अगड़ा video record करत है, तो yes, ये इसके अंदर possible है, और बहुत ही बढ़िया तरीका frame या प्याप बना सकते हैं, अभी back camera के अंदर हमने stabilization on कर दिया है, और देख सकते हैं, कैसा हमें stabilized footage देखने को मिल रहा है, बहुत ही ये बहुत ही इदा cinematic footage हमें इसके अंदर देखने को मिल रहा है, और थोड़ smoothness, सच में बहुत ही बढ़ी है, मैं hand से ऐसे move कर रहा हूँ, इसका smoothness आप देख सकते हैं, कैसा हमें देखने को मिल रहा है, अभी फिर से हमने ये पर ultra steady mode on कर दिया है, और देख सकते हैं, आसपास का scene कैसे हमें बहुत ही ज़ादा smooth देखने को मिल रहा है, steady बहुत ही ज़्य प्रफेशन के साथ बहुत ही बड़ी अतरी का फ्रेम हमें आसपास देखने को मिल रहा है और बैक के अगर आप बोके मोड चाते तो बैक के मेरा का बोके मोड यह पर देख सकते हैं इस्टेबलाइस बहुत ही जदा है और बहुत ही अच्छा कासा एज डिक्शन देखने को मिल और बहुत ही जदा सिनेमेटिक हमें देखने को मिल रहा है और बहुत ही बड़ी बड़िया एज डिक्शन देखने को मिल रहा है और यह बाइव क्या कर रहा है क्या चल चल क्या रहा है बाई चथाक हो ली मैंने सोच आधा भरत निट्टम चल रहा है बाट ओवराल आप देख सकते एज डिटेक्शन बाई दोनों का यह बहुत ही अच्छा गासा मिंटेंड किया और फिर से और एक बार कर देखते एज डिटेक्शन तीक तरीकिसे मिंटे का एडिया है और आसपास का नचर अभी आप देख सकते हैं अभी इसके अंदर कुछ टाइम-लैप्स मैं आपको रेकॉर्ड करके दिखाता हूँ ओपो रेनोशिस के अंदर हमें कैसा टाइम-लैप्स देखने को मिलता है और अभी सोलो मोशन की बाद कर दूता है फूल इस अब दिख सकते हैं अब दिख सकते कैसा हमें दिखने को मिल रहा है ओवरल एक वाइट शैड़ो हो जाता है इसके वैसे बहुती अच्छी तरीका छोटा सा का light होता है अब ही जो light source ही आपके आड़ा है मैपको दिखाएं तो ये आप देख सकते हैं बहुती ज़्यादा कम light source है जिसके अंदर बहुती बढ़िया तरीका source exposure बहुती अच्छी तरीके से maintain कर लेता है अब देख सकते हैं ओवरल light live view के अंदर ही बहुती अच्छी तरीका मिल रहा है और इसको मैं आपको capture करके दिखाता हूँ ये पे कुछ sample आप देख सकते हैं night mode के अंदर अगर आप selfie बगड़ा कीचते तो कैसा हमें quality देखने को मिलता है और डिरेटली मैं आपको outdoor के अंदर शूट करके दिखा रहा हूँ क्योंकि outdoor के अंदर ज़्यादा ऐसे situation ज़्यादा होता है चोटा सा light होता है जिसके अंदर आपको बहुती ज़्यादा रौशनी चाहिए और exposure बहुती ज़्यादा चाहिए तो आप देख सकते हैं outdoor के अंदर ऐसे अगर आप शूट करते तो बहुती ज़्यादा इसको ज़्यादा आपको देखने को मिलने वाला है अभी सब कुछ शूट बगड़ा हो गया complete और night mode ही बागी था यह पर आप night mode का कुछ शूट देख सकते हैं अगला मैं आपको देखता हूँ कुछ फोटो जो हमने night mode का इस्तमाल करके पीछा है का इस्तमाल की मैं आपको पीछ लाई यह बगड़ा है झाल